स्वागत है दोस्तों, आज 23 अप्रैल 2023 रविवार का दिन, हैप्पी संडे आप सभी को। आज के मुख्य समाचार, बड़ी खबरें, देश और दुनिया का ताजा अपडेट लेकर हाजिर हो चुके हैं। देश के अलग अलग राज्यों की ओर से, सरकारों की ओर से महत्वपूर्ण अपडेट आ चुका है। नए नियम, बड़ी घोषणा और बड़ा ऐलान के बारे में जानकारियां लेंगे। वीडियो को आप पूरा ध्यान से आखिर तक जरूर देखते रहिएगा। बहुत ही महत्वपूर्ण और काम की ताजा खबरों का अपडेट मिलने वाला है। हमारी टीम की मेहनत और मोटिवेशन के लिए प्लीज इस वीडियो को आप लाइक जरूर करिएगा। फेसबुक और व्हाट्सएप पर भी ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दीजिएगा। आपके लाइक और शेयर की वजह से हमारी टीम को बहुत ज्यादा मोटिवेशन मिलता है, तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर जरूर कर दीजिएगा। तो आइए दोस्तों, बिना टाइम विलंब के शुरुआत करते हैं आज की पहली बड़ी खबर। देश भर में धूमधाम से मनाई गई ईद, पीएम से लेकर सीएम तक सभी ने बधाइयां दी हैं। लोगों ने एक दूसरे को गले लगाकर त्योहार मनाया। रमजान का पवित्र महीना पूरा होने के साथ ही शनिवार 22 अप्रैल को देश भर में धूमधाम और हर्षोल्लास से ईद उल फितर का त्योहार मनाया गया। साथ ही दोस्तों, बड़ी खबर आ रही है उत्तर प्रदेश को लेकर। Atiq Ahmed की कब्जा करने वाली जो जमीन है, पीड़ितों को वापस लौटाई जाएगी। योगी सरकार ने आयोग के गठन की तैयारी की है। मतलब दोस्तों, अतीक अशरफ की हत्या के बाद अब उनके कब्जे से जमीनें वापस दिलाई जाएगी। इसके लिए एक आयोग का गठन करने की तैयारी की गई है और इस आयोग में रिटायर्ड आईएएस, आईपीएस और न्यायाधीश होंगे। यानी जिन लोगों की जमीनों पर माफिया Atiq Ahmed और उसके भाई अशरफ ने कब्जा किया, उनकी जमीनें वापस छुड़ाई जाएगी और जमीनों के मालिकों को वापस लौटाई जाएगी। वहीं बड़ी खबर है, पंजाब नेशनल bank ने अपने ग्राहकों के लिए एक चेतावनी जारी की है, अलर्ट जारी किया है और कहा कि इस तरह के फर्जी मैसेज पर आप विश्वास ना करें। यदि आपने भी, भी हाल ही में एक एसएमएस प्राप्त किया हो, मिला हो, जिसमें यह दावा किया जा रहा है कि आप पंजाब नेशनल bank की एक गवर्नमेंट फाइनेंशियल सब्सिडी का फायदा ले पाएंगे, तो आपको बता दें ये मैसेज फर्जी है। इस फर्जी मैसेज के संबंध में पीएनबी ने एक एडवाइजरी भी जारी की है और कहा कि पीएनबी की 130वीं वर्षगांठ, गवर्नमेंट फाइनेंशियल सब्सिडी, इस तरह की कोई भी स्कीम नहीं है। ऐसे फर्जी मैसेज को आप सर्कुलेट ना करें, शेयर ना करें। वहीं वीजा फॉर अमेरिका से जुड़ा अपडेट है। अमेरिका जाने वालों को यूएस गवर्नमेंट ने बड़ी खुशखबर दी है। इस साल जारी होंगे इतने लाख वीजा, एक बड़ा अपडेट आया है। अमेरिका इस साल भारतीयों को 10 लाख से ज्यादा वीजा जारी करने की दिशा में आगे बढ़ रहा है। बाइडेन प्रशासन में दक्षिण एशिया के लिए एक वरिष्ठ अधिकारी ने इस तरह की बात कही है। वहीं छत्तीसगढ़ में बिजली गिरने से तीन लोगों की मौत हो गई। आईएमडी ने आंधी, पानी और वज्रपात का अलर्ट जारी किया है। छत्तीसगढ़ में मौसम का खतरनाक मिजाज देखने को मिला। रायपुर में शनिवार शाम होते ही अंधड़ के बाद कई इलाकों में बारिश हुई। मौसम विभाग ने सूबे के अधिकांश जिलों में आंधी, पानी और वज्रपात की चेतावनी जारी की है। मौसम विभाग ने बताया कि छत्तीसगढ़ के कई जिलों में अगले चार दिनों के दौरान गरज, चमक और तेज हवाओं के साथ हल्की से मध्यम बारिश देखने को मिलेगी। उत्तर प्रदेश के तीस शहरों में आंधी बारिश का अलर्ट। प्रयागराज, हमीरपुर में भीषण गर्मी देखने को मिली। जालौन, झांसी में बारिश और ओलों ने गर्मी से कुछ हद तक राहत दी है। यानी उत्तर प्रदेश में भी एक बार फिर से बेमौसम बारिश और ओले शुरू हो गए। छब्बीस अप्रैल तक कई जिलों में बूंदाबांदी होने की संभावना है। मौसम विभाग ने रविवार को बीस जिलों में बारिश का अलर्ट जारी किया हुआ है। आईसीआईसीआई bank के प्रॉफिट में तीस प्रतिशत तक उछाल देखने को मिला है। हर शहर पर डिविडेंड देने का ऐलान हो गया है। प्राइवेट सेक्टर के आईसीआईसीआई bank को मार्च तिमाही में तगड़ा मुनाफा हुआ है। सालाना आधार पर लगभग तीस प्रतिशत बढ़कर प्रॉफिट नौ हजार एक सौ बाईस करोड़ रुपए रहा। ये वित्त वर्ष दो हजार बाईस तेईस की मार्च तिमाही के दौरान का नेट प्रॉफिट है। तिमाही में bank की आय छत्तीस करोड़ रुपए रही है और ऐसे में हर शहर पर डिविडेंड देने का ऐलान हुआ है। रिमझिम फुहारों ने गिराया रांची समेत पूरे झारखंड का तापमान। 28 अप्रैल तक बारिश के साथ वज्रपात की चेतावनी है। दिल्ली हाईकोर्ट का बड़ा आदेश आ रहा है, एक पक्षीय तलाक के बाद नियत अवधि में नहीं की गई अपील तो पुनर्विवाह कानूनी होगा। यानी दिल्ली हाईकोर्ट ने एक मामले में फैसला सुनाते हुए बड़ा आदेश जारी किया है, जो तलाक के बाद दूसरी शादी की इच्छा रखने वालों के लिए बड़ी राहत की खबर है। अदालत ने कहा कि तलाक से विवाहित जोड़े अलग होते हैं और पति पत्नी के रूप में अपनी पहचान खो देते हैं। ऐसे में यदि किसी एक पक्ष की तरफ से भी तलाक की अर्जी दी जाती है और आवंटित समय के भीतर अगर अपील दायर नहीं की जाती है तो कोई भी पक्ष कानूनी रूप से पुनर्विवाह कर सकता है। बिहार पटना समेत 26 जिलों में तपती गर्मी से राहत मिली है। आंधी तूफान के साथ झमाझम बारिश देखने को मिली। ऑरेंज अलर्ट भी जारी हुआ है। मौसम विज्ञान केंद्र पटना के मुताबिक रविवार को भी 26 जिलों में आंशिक बरसात देखने को मिल सकती है। वहीं कुछ जगहों पर मेघ गर्जन के साथ ही 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आंधी की चेतावनी है। परशुराम जयंती कार्यक्रम में बोले शिवराज सिंह चौहान, ब्राह्मण कल्याण बोर्ड बनाएंगे, पुजारियों को पांच हजार रुपए भत्ता मिलेगा। धीरेन्द्र शास्त्री ने कहा कि भोपाल में कथा भी करेंगे। यानी भोपाल के लाल घाटी स्थित गुफा मंदिर परिसर में शनिवार सुबह परशुराम जयंती पर अक्षयोत्सव 2023 कार्यक्रम आयोजित किया गया और इसी मौके पर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने ब्राह्मण कल्याण बोर्ड बनाने की बात कही है। साथ ही पुजारियों को पांच हजार रुपए भत्ता देने और गुफा मंदिर में नया भवन बनाने की भी घोषणा की। कोरोना के एक्टिव मामले सड़सठ हजार के पार चले गए हैं। आपको बता दें, भारत में बीते 24 घंटे में कोरोना वायरस के बारह हजार एक सौ तिरानवे नए मामले सामने आए हैं, बयालीस मौतें हुई हैं। देश में कोरोना मामले ग्राफ जो है वो उतार चढ़ाव वाला चल रहा है। वहीं राजधानी दिल्ली में बीते 24 घंटे में 1515 नए मामले सामने आए हैं। पॉजिटिविटी रेट छब्बीस दशमलव चार छह प्रतिशत रही है। महाराष्ट्र में बीते 24 घंटे में 850 नए मामले सामने आए, चार संक्रमितों की जान चली गई। UP के पांच जिलों में देश से ज्यादा कोरोना का पॉजिटिविटी रेट केंद्र सरकार ने चेताया है। यानी UP के पांच जिलों में कोरोना का साप्ताहिक पॉजिटिविटी रेट देश के पॉजिटिविटी रेट से कहीं ज्यादा है। राजस्थान में भी कोरोना के बढ़ते केस दिखाई दे रहे हैं। बीते 24 घंटे में 406 नए संक्रमित आए, दो की मौत हुई है। भोपाल में 17, ग्वालियर में 13 कोरोना पॉजिटिव पाए गए। हरियाणा में भी घटने के बाद फिर से कोरोना के मामले बढ़ रहे हैं। 1300 से ज्यादा नए मामले सामने आए, साढ़े पांच हजार तो एक्टिव मरीज ही चल रहे हैं। बिहार में भी कोरोना का खतरा बढ़ा है, एक्टिव मामले 800 के पार हो गए और 24 घंटे में एक सौ अट्ठानवे नए मामले सामने आए। चलिए आगे बढ़ते हैं। बड़ी खबर, शिवराज सरकार ने कॉलोनाइजर्स को बड़ा तोहफा दिया है। पूरे प्रदेश में एक ही पंजीयन पर काम कर सकेंगे। मध्य प्रदेश सरकार ने कॉलोनाइजर्स को यह नई सुविधा प्रदान की है। अब वे एक ही पंजीयन से पूरे प्रदेश में काम कर सकते हैं। इन्हें अलग अलग जिलों में काम करने के लिए अभी अलग अलग निकायों में पंजीयन कराना होता है, लेकिन अब कॉलोनाइजर्स एक ही रजिस्ट्रेशन पर पूरे प्रदेश में निर्माण कार्य करा सकेंगे। कॉलोनाइजर्स को अब अलग अलग नगरीय निकायों में रजिस्ट्रेशन कराने से निजात मिलेगी। सारी प्रक्रिया ऑनलाइन होने के बाद 30 दिन की समय सीमा में प्रमाण पत्र जारी किए जाएंगे। छत्तीसगढ़ में कोरोना के 518 नए मामले सामने आए, तीन की मौत हुई है। एक्टिव मरीजों की संख्या तीन हजार दो हो गई है। वही दोस्तों, इसरो ने एक बड़ा कमाल करके दिखाया है। अंतरिक्ष में भारत की धाक धमक दिखाई दी। P S L V C पचपन से सिंगापुर के दो सैटेलाइट की कामयाब लॉन्चिंग हुई है। यानी इसरो ने सिंगापुर के दो सैटेलाइट लॉन्च किए हैं। समुद्री सुरक्षा और मौसम की जानकारियां प्रदान करेंगे। वहीं जो बाइडेन इसी साल सितंबर में भारत की यात्रा पर आएंगे। अमेरिका ने कहा कि संबंधों के लिहाज से यह बेहद ही महत्वपूर्ण है। अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन सितंबर में भारत यात्रा को लेकर उत्सुक हैं। बड़ी खबर आ रही है, इंडियन नेवी और डीआरडीओ ने इंटरसेप्टर मिसाइल का सफल परीक्षण किया है। बीएमडी वाले देशों की सूची में अब भारत भी शामिल हो गया है। यानी अब हम उन देशों में शामिल हो गए हैं जिनके पास समुद्र से हमला करने की क्षमता है। बड़ी खबर आ रही है उड़ान योजना को लेकर। देश में उड़ान योजना का पांचवा चरण शुरू हो गया है। दूर दराज के इलाकों में हवाई कनेक्टिविटी बढ़ेगी। केंद्र सरकार ने देश के दूर दराज वाले इलाकों में कनेक्टिविटी सुविधा को बढ़ावा देने के लिए क्षेत्रीय कनेक्टिविटी योजना उड़ान के पांचवें चरण की शुरुआत की है। अरुणाचल प्रदेश के 336 सीमावर्ती जिलों में फोर जी सर्विस शुरू होगी। दो सौ चौपन मोबाइल टावर लगाए गए हैं। सरकार ने शनिवार को यहाँ पर दो सौ चौपन मोबाइल नेटवर्क टावरों को चालू किया। पीएम मोदी 30 अप्रैल को चुनावी राज्य कर्नाटक में रैली करेंगे। कर्नाटक में 10 मई को होने वाले विधानसभा चुनाव से पहले पीएम मोदी 30 अप्रैल को कर्नाटक के रामनगर जिले के चन्नापटना में विशाल जनसभा को संबोधित करेंगे। अयोध्या में देश और प्रदेश के पर्यटकों को फाइव स्टार सुविधा मिलेगी। टाटा ग्रुप एक ताज होटल बनाएगा। हाल ही में ताज ग्रुप ने इसका ऐलान किया है। ताज ग्रुप ने बताया कि वो अयोध्या में जल्द ही फाइव स्टार होटल बनाएंगे। गुजरात के मां अंबाजी मंदिर में स्थापित होगा दुनिया का सबसे बड़ा श्री यंत्र। इस श्री यंत्र का कुल वजन 2200 किलोग्राम का होगा और ये पंच धातु से बनेगा। बड़ी खबर है, सोमवार को पीएम मोदी का एक और तूफानी दौरा। 36 घंटे में 5300 किलोमीटर की यात्रा, सात शहरों में आठ कार्यक्रम। इस दौरान पीएम मोदी जी सात अलग अलग शहरों में आयोजित आठ कार्यक्रमों में शामिल होंगे। यानी पीएम मोदी दिल्ली से मध्य प्रदेश होते हुए दक्षिण में केरल और पश्चिम में सिलवासा तक जाएंगे। मध्य प्रदेश में अब नहीं दिखेंगे डीजल रेल इंजन, सौ प्रतिशत इलेक्ट्रिफिकेशन पूरा हो गया है। पीएम मोदी रीवा में सात हजार पांच सौ तिहत्तर करोड़ रुपए की योजनाओं का शिलान्यास भी करेंगे। प्रधानमंत्री narendra modi जी 24 अप्रैल को रीवा आएंगे। बड़ी खबर आ रही है, एक और सर्जिकल स्ट्राइक की मांग उठी है। लोगों ने कहा कि पांच के बदले दुश्मन के 500 सर लाएंगे तभी मिलेगी ठंडक। पुंछ जिले में गुरुवार को हुए आतंकी हमले में पांच जवानों के बलिदान के विरोध में शुक्रवार को जम्मू कश्मीर में उबाल नजर आया। जम्मू से लेकर राजौरी पुंछ तक सामाजिक संगठनों ने प्रदर्शन कर पाकिस्तान का पुतला फूका है। साथ ही केंद्र से पाकिस्तान के खिलाफ एक और सर्जिकल स्ट्राइक की मांग बुलंद की गई। गुस्साए हुए लोगों का यह कहना था कि हमारे पांच जवान बलिदान हुए हैं और इसके बदले 500 सर दुश्मन के लाएंगे तभी बलिदानियों के स्वजन को ठंडक मिलेगी। पाकिस्तान को भारत से जंग का डर है। रक्षा मंत्री ने कहा कि युद्ध की आशंका के बीच चुनाव नहीं होने चाहिए, आतंकवाद का खतरा भी बढ़ेगा। सुप्रीम कोर्ट के पांच जज कोरोना संक्रमित, समलैंगिक विवाह मामले की सुनवाई करने वाले जज भी पॉजिटिव हैं। दिल्ली समेत पूरे देश में कोरोना की रफ्तार फिर से तेज होने लगी है। वही दोस्तों, अगली बड़ी खबर आ रही है, अगर कोई कंपनी या दुकानदार आपके साथ धोखाधड़ी करता है तो आप इसकी शिकायत इंस्टेंट मैसेजिंग ऐप यानी व्हाट्सएप के जरिए भी कर सकते हैं। नेशनल कंज्यूमर हेल्पलाइन में शिकायत करना अब आसान हो गया है। केंद्र सरकार ने हाल ही में नेशनल कंज्यूमर हेल्पलाइन को व्हाट्सएप पर शुरू करने का निर्णय लिया है। वहीं bank एफडी से जुड़ी खबर आ रही है, इस bank ने एफडी पर बढ़ाया ब्याज, निवेशकों को पहले से अधिक रिटर्न मिलेगा।
एक्सिस bank से जुड़ा अपडेट है। एक्सिस bank ने एफडी पर इंटरेस्ट रेट में बदलाव किया है। वहीं बड़ी खबर आ रही है, विधि विधान के साथ खुले गंगोत्री यमुनोत्री धाम के कपाट। विश्व प्रसिद्ध गंगोत्री और यमुनोत्री धाम के कपाट विधि विधान के साथ शनिवार को अक्षय तृतीया के पावन अवसर पर श्रद्धालुओं के दर्शनार्थ खोल दिए गए हैं। ईद पर अपने फैन से मिले शाहरुख खान, घर की बालकनी में आकर अपने स्टाइल में विश किया, बेटे अब्राम भी नजर आए हैं। राजस्थान से जुड़ा अपडेट आ रहा है, सूडान में फंसे राजस्थानी लोगों के लिए गहलोत सरकार ने पहल तेज कर दी है। हेल्पलाइन नंबर भी जारी हुए हैं। तमिलनाडु विधानसभा में 12 घंटे का कार्य दिवस करने संबंधी विधेयक पारित हुआ है। विरोध में सहयोगी दल उतरे हैं। तमिलनाडु विधानसभा से पारित कारखाना अधिनियम 1948 में संशोधन करने वाले विधेयक में दैनिक कार्य के घंटों को 8 से बढ़ाकर 42 कर दिया गया है। हालांकि राज्य के श्रम मंत्री का कहना है कि इसका वर्तमान 48 घंटे के कार्य सप्ताह पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। इसे केवल उन जगहों पर लागू किया जाएगा जहां पर श्रमिक इसे पसंद करते हो। बड़ी खबर आ रही है, हरियाणा सरकार ने ग्रुप सी भर्ती के लिए न्यूनतम योग्यता में संशोधन किया है। अब ग्रुप सी की भर्ती के लिए बारहवीं पास होना जरूरी कर दिया गया है। बीजेपी को एक झटका लगा, अब इन दो दिग्गजों ने छोड़ी पार्टी, कांग्रेस में शामिल हुए हैं। दरअसल कर्नाटक में 10 मई को होने वाले चुनाव में बीजेपी ने इस बार कई मंत्रियों और विधायकों को टिकट नहीं दिया। इससे नाराज होकर कांग्रेस में शामिल हो रहे हैं और इस लिस्ट में एक और नेता का नाम जुड़ गया है। भाजपा से टिकट नहीं मिलने से नाराज भाजपा के पूर्व विधायक विश्वनाथ पाटिल हेब्बल और भाजपा से टिकट के दावेदार अरविंद चौहान शनिवार को कांग्रेस में शामिल हो गए। वहीं मारुति बलेनो आरएस मॉडल की 7213 गाड़ियां वापस बुलाई गई। वैक्यूम पंप में खराबी आने के कारण इन गाड़ियों को रिकॉल किया गया है। कंपनी फ्री में पार्ट्स बदलेगी। मारुति सुजुकी इंडिया लिमिटेड ने वैक्यूम पंप में खराबी आने के कारण बेलेनो की 7213 गाड़ियों को रिकॉल किया है। कंपनी के इस रिकॉल में 27 अक्टूबर 2016 से 1 नवंबर 2019 के बीच बनाई गई इस प्रीमियम हैचबैक का आरएस वेरिएंट शामिल है। हुंडई क्रेटा, वेन्यू और आई ट्वेंटी को अपडेट किया गया है। अब तीनों कारों की पिछली सीट पर 3 पॉइंट सीट बेल्ट मिलेगा। एडजस्टेबल रियर हेडरेस्ट भी ऐड किया गया है। वहीं महिंद्रा की एसयूवी तीन सौ सड़सठ हजार छह सौ रुपए तक महंगी हो गई है। B S six phase two norms के कारण कंपनी ने दो महीने में दूसरी बार दाम बढ़ा दिए हैं। भारत में 26 मार्च को लॉन्च होगी वीवो एक्स नब्बे सीरीज, 50 megapixel triple camera setup के साथ छह दशमलव सात आठ inch full H D plus OLED display मिलेगा। हरियाणा में चाइना डोर की बिक्री और उत्पादन पर प्रतिबंध, सरकार ने अधिसूचना जारी कर दी है। उल्लंघन करने पर कार्रवाई होगी। केवल सूती धागे का ही इस्तेमाल हो सकेगा। पतंगबाजी पर प्रशासन की नजर रहेगी। हरियाणा के कृषि मंत्री अफसरों पर भड़के, 23 मंडियों में सरसों की आवक कम हुई है, कारण बताओ नोटिस थमाया। हरियाणा की 131 करोड़ की 8 परियोजनाएं मंजूर हुई है। जींद में नहर आधारित वाटर प्रोजेक्ट तो रोहतक में बरसाती पानी के लिए डिस्पोजल बनेगा। सीएम योगी ने कहा कि पहले नौकरियों में भाई भतीजावाद और जातिवाद था। लखनऊ में कहा कि UP माफियाओं से जकड़ा हुआ था, अब इनका कोई भविष्य नहीं है। अब हेलीकॉप्टर से सस्ते में आप केदारनाथ धाम की यात्रा कर सकेंगे।
आपके लिए गुड न्यूज़ लेकर आया है। अब आप हेलीकॉप्टर के ज़रिए केदारनाथ धाम के दर्शन करेंगे। इस प्रोग्राम का नाम हेली यात्रा रखा गया है, जिसके ज़रिए यात्रियों को हेलीकॉप्टर से केदारनाथ धाम पहुँचाया जाएगा। हेलीकॉप्टर की सुविधा सेरसी, फाटा और गुप्त काशी से शुरू की गई है। एडिबल ऑयल प्राइस से जुड़ी खबर है, राहत की खबर है, खाने का तेल सस्ता हुआ है। महँगाई के बीच आम आदमी के लिए राहत की खबर आई। आयातित सस्ते खाद्य तेलों की मंडियों में भरमार होने के बीच ही स्थानीय तेल तिलहनों पर भारी दबाव रहा और ऐसे में खाद्य तेल तिलहन की कीमतों में गिरावट बनी है। राजस्थान में तेरह हज़ार सफ़ाई कर्मचारियों की भर्ती होगी। पंद्रह मई से आवेदन भरे जाएँगे, ऑनलाइन आवेदन भरे जाएँगे। अनुभव ज़रूरी होगा, इंटरव्यू से सिलेक्शन होगा। राजस्थान के एक सौ छिहत्तर नगरीय निकायों यानी नगर निगम, नगर पालिका और नगर परिषद में तेरह हज़ार एक सौ चौरासी पदों पर सफ़ाई कर्मचारियों की भर्ती की जाएगी। हरियाणा में नौवीं से ग्यारहवीं के छात्रों के लिए बड़ा फैसला आया है। ऑनलाइन अंक अपलोड करना ज़रूरी होगा। ऐसा ना किया तो फिर बोर्ड परीक्षा में एंट्री पर रोक हो सकती है। जॉब के लिए बड़ी खबर, जहानाबाद में 25 अप्रैल को रोज़गार शिविर लगेगा। गवर्नमेंट आईटीआई कॉलेज परस बिघा जहानाबाद में ये मेला लगेगा, रोज़गार शिविर है। अब 20 से ज़्यादा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज कोड लिखेगा गूगल का एआई बार्ड, सॉफ्टवेयर डेवलप करने में मदद मिलेगी। यानी ओपन एआई को टक्कर देने वाला गूगल का जो चैटबॉट गूगल बार्ड है, वो अब प्रोग्रामिंग कोड भी जनरेट करने वाला है। इस नए फीचर की घोषणा खुद गूगल ने की है। अडानी ग्रुप को राहत मिली है। जयपुर इंटरनेशनल एयरपोर्ट के ट्रांसफ़र पर अब जीएसटी नहीं देना होगा। राहुल गांधी ने लोकसभा सचिवालय को सरकारी बंगला सौंपा, लोक लगाया, अफसर से हाथ मिलाकर चाबी सौंप दी है। बिहार को लेकर खबर, आईटीआई में पढ़ेंगे नक्सली, छह हज़ार रुपए मासिक भत्ता देगी सरकार, आत्मसमर्पण करने पर पांच लाख रुपए मिलेंगे। प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना में बदलाव हुआ है, अब दूसरी संतान बेटी होने पर भी छह हज़ार रुपए मिलेंगे और राशि तीन किस्तों में नहीं बल्कि अब दो किस्तों में दी जाएगी। इस तरह के नए नियम अपडेट हो गए हैं। राजस्थान में चौबीस अप्रैल से महँगाई राहत कैंप शुरू होंगे। पात्र व्यक्तियों को दस योजनाओं में लाभ मिलेगा। रेलवे से जुड़ी खबर, मुंबई से गोरखपुर तक पच्चीस अप्रैल से विशेष रेलगाड़ी चलेगी। बीस जून तक सात फेरों में यह ट्रेन चलेगी। गन्ना किसान भाइयों को लेकर योगी सरकार का बड़ा फैसला, पिचहत्तर हज़ार से बढ़ाकर एक लाख की ऋण सीमा हो गई है। UP में नाबार्ड योजना के तहत गन्ना किसानों की वर्तमान ऋण सीमा पिचहत्तर हज़ार से बढ़ाकर एक लाख रुपए प्रति सदस्य करने का निर्णय हो गया है। जर्मनी में चलने वाली ट्रेन अब भारत में रफ्तार पकड़ेगी। हरियाणा के कई जिलों के बीच इसकी शुरुआत होगी। जर्मनी और चीन के बाद अब मेक इन इंडिया योजना के तहत भारत में भी हाइड्रोजन ट्रेनों का परिचालन किया जाएगा। दिसंबर 2023 तक ये ट्रेनें यात्रियों के लिए शुरू हो जाएगी। अमित शाह ने कहा, पंजाब में खालिस्तान की कोई लहर नहीं, पंजाब सरकार ने अच्छा काम किया और हमने उनका समर्थन किया। अमित शाह ने कहा कि पंजाब में खालिस्तान की कोई लहर नहीं है और केंद्र सरकार स्थिति पर नज़र बनाए हुए हैं। किसी को भी देश की एकता और अखंडता के साथ खिलवाड़ करने की छूट नहीं है। बिहार बक्सर न्यूज़ अपडेट आप देख सकते हैं, खेतों में फ़सल अवशेष जलाने वालों के खिलाफ कार्रवाई होगी। योजनाओं से किसान भाई वंचित हो सकते हैं। वहीं चीन को अमेरिका की चेतावनी, ताइवान के खिलाफ जल्द ही सैन्य दबाव खत्म करें। अमेरिका ने चीन को इस तरह से चेतावनी दी है। वहीं आईपीएल 2023 क्रिकेट न्यूज़ अपडेट, रोमांचक मुकाबले में तेरह रन से पंजाब जीत गया। छह गेंद पर सोलह रन भी नहीं बना सकी मुंबई। यानी इंडियन प्रीमियर लीग के रोमांचक मुकाबले में पंजाब किंग्स ने मुंबई इंडियंस को तेरह रन से हरा दिया है। वह दोस्तों एक बेहद ही चौंकाने वाली, हैरान कर देने वाली और अलर्ट करने वाली खबर है। फ्रिज में आया करंट और पिता और बेटी की मौत हो गई। लड़की के चिल्लाने पर बचाने के लिए पति पत्नी गए थे। महिला की हालत गंभीर बताई जा रही है। ये राजस्थान से जुड़ी एक बड़ी खबर आ रही है। फ्रिज से सामान निकालते समय 16 साल की लड़की के करंट लग गया। बेटी को बचाने दौड़े माता पिता भी करंट की चपेट में आ गए और इस हादसे में पिता और बेटी की जान चली गई। महिला की गंभीर हालत है। फ्रिज में करंट आने से इस तरह के हालात हो गए। पिता पंचायत विभाग में क्लर्क थे। वहीं Weather अपडेट की बात कर लेते हैं। अगले पांच दिनों में गर्मी से मिलेगी राहत। इन राज्यों में बारिश और ओले गिरने की चेतावनी आ रही है। स्काईमेट Weather अपडेट के मुताबिक Weather न्यूज एंड एनालिसिस में संपूर्ण भारत का आज 23 अप्रैल 2023 का मौसम पूर्वानुमान, मौसम की जानकारी का ताजा अपडेट आ गया। स्काईमेट Weather अपडेट के मुताबिक अगले 24 घंटों के दौरान पूर्वी असम और अरुणाचल प्रदेश में हल्की से मध्यम बारिश और गरज के साथ बौछारें पड़ने की संभावना है। सिक्किम, पूर्वोत्तर भारत के बाकी इलाके, पश्चिम बंगाल, झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, तमिलनाडु और केरल में हल्की से मध्यम बरसात हो सकती है। वहीं पश्चिमी हिमालय, हरियाणा के कुछ इलाके, पंजाब, बिहार, दक्षिण पूर्व उत्तर प्रदेश, दक्षिण पूर्व मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश और दक्षिण आंतरिक कर्नाटक में छिटपुट बारिश के साथ ही गरज के साथ बौछारें पड़ सकती हैं। आज के मुख्य समाचार अपडेट में फिलहाल बस इतनी ही खबरें। अगर आपको हमारा ये प्रयास अच्छा लगा है तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। Thank you, take care, good bye, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।